Welcome to Student Pedia, आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी आप कैसे करें, कैसे शुरू करते हैं, कैसे ये जो है अच्छे से आप पढ़ सकते हैं, क्या आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्या प्रिंसिपल है जिससे आप इजीली किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखिए, इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, क्योंकि जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपको लाइफ में कभी ना कभी देना ही होगा। कहीं भी आप चले जाए, जॉब के लिए हो, कॉलेज के लिए हो, ठीक है, स्कूल्स के लिए हो, तो बहुत सारे टाइम ऐसे होती है कि आपको पता नहीं होता कि करें क्या, एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, आप तैयारी कैसे स्टार्ट करें, कैसे प्रिपेयर करें ताकि जो है आप उसे ईजिली क्लियर कर सके या जो है क्वालिफाई कर सके। तो आज की इस वीडियो में हम उसी पे बात करेंगे, सब कुछ आपको बतलाएंगे। तो सबसे पहले चार प्रिंसिपल की बात कर लेते हैं जो आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए जान लेनी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले जो है आपको जान लेना है एग्जाम आप किसका दे रहे हैं, एग्जामिनेशन में आपको क्या क्या जानना है। तो बतला दूं मैं, एग्जामिनेशन में यहाँ पर आपको जानना होता है कि किस तरह का जो है एग्जामिनेशन है, कितनी सीट है, कंपटीशन लेवल क्या है, यहाँ पर जो है कितने लोग अपीयर होते हैं, कितने लोग क्वालिफाई होते हैं, कितने लोगों को एडमिशन होता है या कितने लोगों को जॉब मिलती है, और बहुत सारे बातें जो आपको हर एंट्रेंस एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगी, पैटर्न वगैरह क्या है एग्जामिनेशन की। तो सारे एग्जामिनेशन यहाँ पर जो होते हैं अपने लेवल से अलग होते हैं। एक तरह से देखा जाए तो बहुत कुछ आपको जानना होता है, और पर इसमें जो है मेजर चीज़ आपको जाननी होती है कितने यहाँ पर सीट्सें हैं और डिफिकल्टी लेवल कितना है, लेवल क्या होता है एग्जामिनेशन का, ठीक है, तो ये आपको जान लेनी है। दूसरा प्रिंसिपल है यहाँ पर सिलेबस। सिलेबस जो है आप ऐसा कीजिए, अगर किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की अगर तैयारी कर रहे हैं तो सिलेबस आपको याद हो जानी चाहिए कि क्या क्या आपको पढ़ना है। अगर याद नहीं होती तो बतला दूं, यहाँ पर आप जो है सिंपली उसे इस तरह से कीजिए, रिपीट वे में पढ़िए कि आपको जो है सिलेबस पूरा चला जाए माइंड में कि सिलेबस है क्या, ये वो पूछना क्या चाहता है। तीसरी जो प्रिंसिपल है वो जो है यहाँ पर किस तरह से हम सिलेबस को कवर करें। ये सिलेबस कवर करना, क्योंकि हम सिलेबस जान लेते हैं, सिलेबस ह्यूज होगा या कम होगा ये जो है डिपेंड करता है किस चीज़ के आप एग्जामिनेशन देते हैं, ठीक है। पर सिलेबस यहाँ पर बहुत बार होता है कि बहुत बड़ा होता है, उसे जो है टाइम मैनेज अच्छे से करके जो है उसे कंप्लीट करना होता है। बहुत लोग बिना सिलेबस कंप्लीट करे चले जाते हैं और जिसके चलते स्कोर नहीं हो पाता और वो क्वालिफाई नहीं कर पाते, ठीक है, तो वो भी जानना बहुत ज़रूरी होता है। और जो है आखिरी प्रिंसिपल चौथा, उसकी मैं बात करूंगा। तो यहाँ पर जो है रिवीजन किस तरह से आपको करनी है, किस तरह से प्रैक्टिस करनी है, एनालिसिस कैसी करनी है, लास्ट ईयर क्वेश्चंस आपको कैसे कंप्लीट करनी है, वो सब बहुत ज़रूरी है। उसके बिना आपका जो जितनी भी पढ़ाई है वो कुछ भी यहाँ पर वैल्यूएबल नहीं रह जाएगी अगर आप उसे रिवाइज नहीं करते, प्रैक्टिस नहीं करते, ठीक है। और जितने हैं क्वेश्चंस अगर देखा जाए या जितने आपके एग्जामिनेशन होते हैं उसमें जितने भी सैम्पल पेपर वगैरह आते हैं उसके एनालिसिस नहीं करते सही से, तो वो भी जो है वेस्ट आपका चला जाएगा। क्योंकि बहुत चीज़ होती है सिलेबस में पढ़ने को, एक सिलेबस आप उठा ले तो बहुत ज़्यादा वहाँ पर देखने को मिलता है, वाइट फील्ड वहाँ पर बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो ये पॉसिबल नहीं होता स्टूडेंट्स के लिए कि पूरे सिलेबस को हम कर पढ़ लें, ठीक है। इसलिए आपको उस तरीके से स्टडी करनी होती है जहां पर जो है क्वेश्चन उसी हिसाब से पूछे जा रहे हैं। जैसे कि अभी जो है ज्योग्राफी में आपको बहुत सारे सिलेबस मिलेंगे, ठीक है।
तो इसका मतलब नहीं कि हम ज्योग्राफी को पूरा पढ़ लें, हम देखेंगे क्वेश्चन उठाकर लास्ट ईयर में ज्योग्राफी से कौन से फील्ड में क्वेश्चन आ रहा था, तो हम उसी की इस तरह जो है पढ़ाई करेंगे ताकि हम उस क्वेश्चन को सॉल्व करें, उस तरह के क्वेश्चन आए। तो चलिए ये जो है बात रही प्रिंसिपल की, तो आपको स्टडी करनी क्या है, कैसे स्टडी करनी है। तो सबसे पहले एग्जामिनेशन को जान लेना है, जैसे मैंने जो है आपने पहले ही बतला दिया है प्रिंसिपल्स में ये जो है मेजर है। आपको एग्जामिनेशन जान लेना है, पैटर्न जान लेना है, सिलेबस जान लेना है, कितने लोग यहाँ पर अपेयर होते हैं, कितनी सीटें हैं, कैसे आप जो है इसे ईजिली क्वालिफाई कर सकते हैं। ये जो है माइंड में अपना रख लेना है, माइंड वेकअप कर लेना है। आप ये जान जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा, अंदाज़ा हो जाएगा कि आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन जिसकी दे रहे हैं उसे कैसे आप क्वालिफाई कर सकते हैं। जैसे मन में होता है यार इसका एंट्रेंस ईजी है, हम ईजिली क्वालिफाई कर लेंगे, इसका जो है टफ है तो थोड़ा मेहनत करना होगा। तो माइंड सेट बहुत ज़रूरी है, माइंड सेट कर लीजिएगा। दूसरी जो है टाइम मैनेजमेंट की बात, तो टाइम मैनेजमेंट जो है आपको करना बहुत ज़रूरी है। टाइम मैनेज किस लिए, तो टाइम मैनेज इस तरह से कीजिए कि आपके जो है सिलेबस सही टाइम पे यहाँ पर जो है ख़त्म कर लें, आप जो है कंप्लीट कर लें, रिवीजन के लिए भी टाइम बच जाए, और जितना है यहाँ पर इफेक्टिव वे में अपने टाइम को जो है इन्वेस्ट कीजिए। टाइम बहुत जो है अगर देखा जाए महंगा है, आप इसे अभी जो है कीमत इसकी नहीं जान पाएंगे। अगर आपके पास टाइम है, अगर आप एग्जामिनेशन में जाएंगे और पढ़ेंगे नहीं, कंप्लीट नहीं होगा, तो उस टाइम आपको लगेगा बहुत टाइम थे, हम जो है इस पर कंप्लीट कर सकते थे। दूसरा है अंडरस्टैंड the concept. तो कॉन्सेप्ट देखिए, कॉन्सेप्ट मैंने इसे जो है क्वेश्चन पेपर के हिसाब से बतलाया कि किस तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो कॉन्सेप्ट में आपको जान लेना है कि किस तरह के क्वेश्चंस वगैरह आ रहे थे, कॉन्सेप्ट क्या है, एग्जामिनेशन किस जो है टॉपिक से यहाँ पर ज़्यादा पूछ सकती है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है एग्जामिनेशन के बारे में कि कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, क्या होगा। दूसरा है जो है नोट मेकिंग बहुत कम ही लोग करते हैं, बहुत अच्छी हैबिट है ये, ठीक है। नोट मेकिंग क्यों जरूरी है, आप सोच रहे हो एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए नोट्स मेकिंग, तो बतला दूं एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो होते हैं उसके दरमियान आप बहुत सारे स्टडी करते हैं और उसका नोट मेकिंग नहीं करते, मोस्टली नहीं करते लोग। तो इससे क्या होता है, आप उसे रिवाइज नहीं कर रहे हैं, रिवाइज नहीं कर पा रहे हैं, तो रिवाइज नहीं करेंगे तो यहाँ पर वे वेस्ट हो जाएगा। आपको जो है नॉलेज आपने लिया था, आप समझे थे टेम्पोररी, उसे जो है आगे इफेक्टिव वे में यूज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपने उसका नोट्स नहीं बनाया। तो नोट्स बनाते चलिए, जितने आपने यहाँ रफ स्टडी भी कर रहे हैं, यहाँ पर जो है नॉर्मल स्टडी भी कर रहे हैं, तो एक जो है नोट्स बनाइए, उसमें जो है स्टडी कर रहे हैं पॉइंट्स वगैरह लिख लीजिए। नोट मेकिंग आपको जान लेना चाहिए, अभी नोट मेकिंग अगर जानते हैं तो उसको जो है अच्छे तरीके से यूज कीजिए, इसी पे यूज कीजिए, एंट्रेंस एग्जामिनेशन में काफ़ी बेनिफिशियल होता है। स्टडी एवरी डे, ये क्यों ज़रूरी है स्टडी करना, तो बतला दूं आपकी जो है यहाँ पर कंटिन्यूटी बनी हुई रहती है। आप यहाँ पर जो है स्टडी करेंगे, रेगुलर रहेंगे पढ़ाई में, तो आपको जो है यहाँ पर अच्छा लगेगा, एक स्मूथ वे में चलता है। आप यहाँ पे पहले वाले बातें को भूलते नहीं हैं, आपको याद होता है स्टडी रिलेटेड जितने भी आप चीज़ करते हैं तो याद रहता है, माइंड पे रहता है वो सब। और आप जो है एक हफ्ते छोड़ देंगे, एक हफ्ते पढ़ेंगे, तो ऐसे में जो है बहुत सारी बातें आप भूल जाएंगे और बहुत कुछ आपको याद नहीं रहेगा, तो वो भी बहुत ज़रूरी है। नो your weakness, आप जिस चीज़ में कमज़ोर है उस पर जो है आपको ज़्यादा ध्यान देना होगा। ये रियलिटी है। आपको जो है जैसे आपकी मैथ कमज़ोर है और मैथ आ रहे हैं, रीजनिंग कमज़ोर है, रीजनिंग आ रही है, तो उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, अच्छे से फोकस कीजिए, कोशिश कीजिए किस तरह से जो है ओवरकम कर सके अपने वीकनेस को। और यहाँ पर इजली आप जो है आप कुछ दिन में देखेंगे बेनिफिट करेगा आपको, क्योंकि जो है hard work is key for everything. आपको हार्ड वर्क करना है।
नेवर गिव अप तो मैं लास्ट में बोलना चाहूँगा। देखिए बहुत बार ऐसा होगा कि entrance एग्जामिनेशन के दौरान आपके दिमाग में आएगा कि जो है चलो अब बहुत पढ़ लिए, नहीं हो पाएगा मुझसे, पर ऐसा नहीं करना है, आपको कोशिश करते रहनी है। आपका रिजल्ट आपको बतला देगा कि आपने जो मेहनत किया वो अच्छा था या नहीं, ठीक है। तो मैं बस इतना बोलूँगा आपको जो है कि प्रैक्टिसिंग और जो है जितने भी है keep hard work, hard work is key for success. आप जो है हार्ड वर्क करते रहिए, नेवर गिव अप, ठीक है। तो बहुत अच्छा आपका होगा। होप आपको समझ में आया होगा। कुछ भी क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछिए। Thanks for watching, best of luck.